गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो प्यारे बच्चों, आज हम सेवन स्टैंडर्ड में गुजराती सीखेंगे, લેસન નંબર નાઇન। તો બચ્ચો, આજે આપણું ટોપિકનું નામ છે સમયનું મહત્વ। बच्चों, हम सबको पता है समय क्या है, ટાઈમ ઇઝ ટાઈમ ખૂબ જ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે। તો આપણે સમયની કદર કરવી જોઈએ। એકવાર ચાલ્યો ગયો સમય આપણને પાછો ક્યારે પણ મળતો નથી। बच्चों, अभी आप लोगों को अभी आप हाल में ही देख रहे हो कि जो कोरोना की वजह से जो हमारा समय गया है, आप लोगों की पढ़ाई एक साल कि जो ऑनलाइन क्लास हुए, ये सब हुआ, उसमें आप लोगों का कितना नुकसान हुआ है। तो वो हमारा समय चला गया है, वो समय हमारा वापस कभी नहीं आएगा। તો બચ્ચો, यहाँ સમયનું મહત્વ સમજાવવામાં આવ્યું છે। તો ગાંધીજી છે, ગાંધીજી સમયના ખૂબ જ પાક્કા હતા, સમયને ખૂબ જ મહત્વ આપતા હતા। જે વ્યક્તિ સમયનું ખૂબ જ મહત્વ આપે છે, એમનું કદર કરે છે, સમયના હિસાબે ચાલે છે, તે જીવનમાં આગળ વધે છે। એટલે બચ્ચો, આપણે પણ સમયનું મહત્વ આપવું જોઈએ અને સમયના હિસાબે ચાલવું જોઈએ। तो अभी हम देखेंगे कि आज के ये लेसन में क्या है। यहाँ से લેસન સ્ટાર્ટ कर रही हूँ। ટક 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 ઘડિયાળ સતત ચાલતું જ રહે છે। ઘડિયાળ આપણને સમજાવે કે સતત સમય પ્રમાણે કામ કરતા रहो। बच्चों, यहाँ जो घड़ियाल है, घड़ी है, ये घड़ी घड़ी का भी चित्र दिया है। बच्चों, घड़ी का चित्र दिया है क्योंकि समझने के लिए कि घड़ी बता रही है कि वो चलती रहती है, चलती रहती है, वो कभी भी रुकेगी नहीं। चाहे बारिश ज़्यादा क्यों ना आए, चाहे बारिश कम क्यों ना आए, चाहे ठंडी आए, चाहे गर्मी आए, चाहे आज हमें खाना क्यों ना मिले, लेकिन घड़ी तो चलेगी चलेगी। आप लोग अभी एक साल से स्कूल नहीं आ रहे तो क्या आ, आ, सात से एक नहीं बज रहा है? बज रहा है। आप लोगों की एक बजे छुट्टी होती थी ना, तो अभी एक बजता है कि नहीं? बजता है। क्यों? क्योंकि समय रुकता नहीं है, वो चलता ही रहेगा। जो भी हो, कोरोना हो या कोई महा मुसीबत हो, चाहे गर्मी हो, लेकिन समय रुकता नहीं, वो टक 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 करते चलती ही रहेगी। तो हमें घड़ी की तरह चलता ही रहना, चलते रहना है। તો આપણું કામ કરતું રહેવાનું છે। સમયની ગતિ ઘણી ઝડપી હોય છે। સમયને કોઈ રોકી શકતું નથી। એક એક ક્ષણ ઘણી જ કિંમતી હોય છે। વીતી ગયેલી એક પણ ક્ષણ પાછી આવી શકતી નથી। बच्चों, समय का बहुत महत्व है। समय ઘણી उसकी गति ઝડપી હોય છે। जो उसकी गति है वो चालू चालू ही रहेगी। समय को સમયને કોઈ રોકી શકતું નથી। उनको कभी भी हम रोक सकते नहीं है। એક એક ક્ષણ ઘણી જ કિંમતી હોય છે।
અભી એક એક ક્ષણ, એક એક મિનિટ આપણા માટે ઘણી કિંમતી હોય છે. એક પણ ક્ષણ આપણી વાપસ પાછી આવી શકતી નથી. बच्चों अभी आपका एक કલાક जो स्कूल में गया था वो अभी वापस आया? नहीं आया, वो वापस कभी नहीं आएगा। તો સમય પાછો આવતો નથી. અભી સૂરજ કી બાત હો રહી હે કે સૂરજ રોજ સવારે સમય અનુસાર ઉગે છે અને સમય પ્રમાણે આથમે છે. बच्चों देखो सूरज सूरज अपने हिसाब से उगेगा और अपने हिसाब से ही आथमेगा। ऐसा नहीं कि आज ज़्यादा बारिश हो रही तो सूरज दस बजे उगेगा, तब तक अंधेरा ही रहेगा। आज बारिश ज़्यादा है तो सूरज आठ बजे जाएगा, नहीं, उनका जो टाइम है वो ही होगा, वो किसी के लिए रुकेगा नहीं। ઘડિયાળ અને સૂરજ આપણને શિસ્તનો પાઠ ભણાવે છે. तो बच्चों घड़ी हमें घड़ी हमें और सूरज हमें शिस्त का मतलब कि डिसिप्लिन का पाठ पढ़ाता है, हमें विनय विवेक सिखाता है, हमें सबके साथ अच्छे से व्यवहार करना, समय के अनुसार चलना सिखाता है। સતત કાર્યશીલ રહેવું તે જીવન છે. તમામ કામ સમય અનુસાર કરવા જ જોઈએ. જે માણસ સમય અનુસાર કામ કરતો નથી તે કદી પ્રગતિ કરી શકતો નથી. देखो बच्चों, मैंने पहले भी आपको बताया कि तमाम काम अपने समय के अनुसार करना चाहिए। अभी आप सेवेंथ में हो तो अभी आप क्या सिक्स का होमवर्क करोगे? जो सिक्स की नोटबुक टेक्स्ट बुक आपके पास है तो उसका क्या आप लोग होमवर्क कंप्लीट करोगे? अभी नो, कंप्लीट करोगे भी तो क्या फ़ायदा, उसका कोई फ़ायदा नहीं। वो चला गया, वो रिपोर्ट कार्ड बन गया, अभी उनका कोई फ़ायदा नहीं। अभी आप लोगों को तैयारी करनी है तो सेवेंथ की करनी पड़ेगी समय के अनुसार, तभी आप जीवन में आगे बढ़ोगे। जो समय के अनुसार अपना प्रगति करता है, अपना काम करता है, वो ही जीवन में आगे बढ़ता है। જે માણસ સમય અનુસાર કામ કરતો નથી તે જીવનમાં ક્યારે પણ પ્રગતિ કરી શકતો નથી. वो कभी भी प्रगति नहीं कर सकता है। એક વ્યક્તિ એક વખત એક વ્યક્તિ ગાંધીજી પાસે આવ્યા. તેને પ્રશ્ન કર્યો, મહાત્માજી, જીવનમાં પ્રગતિ કરવા માટે મનુષ્યએ સૌથી પહેલાં શું પ્રાપ્ત કરવું જોઈએ? શિક્ષણ શક્તિ કે ધન? देखो बच्चों, अभी यहाँ एक और बात आई है, शिक्षण और धन, धन मतलब के पैसा। तो उनको बोल रहे हैं कि एक वक्त एक वक्त एक व्यक्ति गांधी जी पास गांधी जी के पास आके बोला कि महात्मा जी, जीवन में जो हमारे जीवन है उसमें प्रगति करने के लिए हमें सबसे पहले क्या प्राप्त करना पड़ेगा, क्या प्राप्त करना पड़ेगा, शक्ति या धन, शिक्षण शक्ति या धन। तो बच्चों अभी आप लोग सेवेंथ में हो, सेकंड में हो, थर्ड में हो, तो अभी आप धन प्राप्त करोगे। आप धन प्राप्त करोगे तो कैसा लगेगा? हैं? आप लोग अभी लाख दो लाख कमाने लग गए महीने में तो सबको डाउट होगा, ये तो कोई ना कोई काला धंधा है, या आप लोग ऐसा धन नहीं कमा सकते क्योंकि आपकी उम्र है शिक्षण लेना। सबसे पहले सबकी सबकी यही ज़िम्मेदारी है कि शिक्षण लो। शिक्षण के बाद आप twenty five twenty eight years के हो जाओगे, तब आप धन नौकरी नहीं करोगे, कोई धन नहीं कमाओगे और आप तब फ़र्स्ट और सेकंड में पढ़ने जाओगे तो फ़र्स्ट और सेकंड में पढ़ने जाओगे तो क्या आपको वो अच्छा लगेगा, ठीक लगेगा? वो समय के अनुसार है? नहीं, वो समय के अनुसार नहीं है। तो उन्होंने प्रश्न किया कि मुझे शिक्षण प्राप्त करना चाहिए या ધન? તો ગાંધીજીએ કહ્યું, આ તમામ જીવનમાં પ્રગતિ કરવા માટે સહાયક જરૂરી બને છે, પરંતુ મારા ખ્યાલથી સૌથી અગત્યનું છે સમયની સમજ. देखो, यहाँ भी समय का ही महत्व है। धन और विद्या के बीच में भी समय है। धन कब प्राप्त करना है वो समय है, शिक्षण कब प्राप्त करना है वो समय है। तो बच्चों, सबसे पहले हमें क्या प्राप्त करना चाहिए? शिक्षण। क्योंकि अभी हम धन कमाने लग जाएंगे और हम लोग तीस ईयर्स के हो जाएंगे, तीस साल के हो जाएंगे, तब हम फर्स्ट और सेकंड में पढ़ने जाएंगे तो क्या समय के अनुसार हो पाएगा? नहीं, बदनामी होगी, बेइज्जती होगी और हमारा बहुत सारा नुकसान होगा। हमारा जीवन में कभी भी हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। इसीलिए हमें सबसे पहले સમયનો જ ખ્યાલ રાખવું જોઈએ. समय के हिसाब से हमें चलना चाहिए. પ્રત્યેકનો નિશ્ચિત સમય હોય છે. જો આપણે તેને સમજીને નિશ્ચિત સમય પ્રમાણે કાર્ય કરીએ તો જ આપણને સફળતા મળી શકે. દેખો બચ્ચો, આપણા જીવનમાં નિશ્ચિત સમય હોય છે. અત્યારે આપણે શિક્ષણ મેળવવાનું છે તો આપણે શિક્ષણ મેળવીએ અને જો આપણે ત્રીસ વર્ષ થઈ જાય પછી આપણે નોકરી કરવાની છે, ત્યારે આપણે ધન મેળવવાનું છે. તો એ સમય આપણને એક સમય જ સૂચવે છે, સમય જ આપણને આ રસ્તો આપે છે અને આપણે સમયને હિસાબે ચાલીશું તો આપણા જીવનમાં ખૂબ જ સફળતા મળી શકશે. बच्चों, यहाँ भी बहुत बड़ी घड़ी का चित्र दिया है, क्योंकि घड़ी के हिसाब से हमें जीवन में आगे बढ़ना है। गांधी जी उनके मित्र को समझा रहा है કે જીવનમાં ક્યારે પણ આપણે રૂકવું ન જોઈએ. બાળકો, સમય તો જીવનમાં સફળતાની ચાવી સમાન છે. સમય અનુસાર કામ કરનાર વ્યક્તિને જ સફળતાના મીઠા ફળ ખાવા મળે છે. बच्चों, समय के अनुसार हम चलेंगे तो हमारे जीवन में अच्छाई होगा और हमारे जीवन में સફળતાની ચાવી પણ સમય જ છે. ઘડિયાળ આપણને સંદેશ આપે છે કે પોતાના નિયમને વળગી રહો, પોતાના સમયને વળગી રહો, પોતાના આદર્શ પર સ્થિર રહો. बच्चों, जो घड़ी है वो हमें समझाती है कि जो हमारे नियम हैं उस पर વળગી રહો, मतलब कि सतत उसमें प्रयत्नशील रहो, कामशील करते रहो, काम समय ने समय के साथ ही चलो और પોતાને जो हमारा जो खुद का आदर्श है उसको स्थिर मतलब कि तटस्थ ही रखो, उसको कभी भी डल हिलने मत देना।
તો બાળકો, આજે આપણને આ સમયનું મહત્ત્વ વિશે સમજાયું કે સમયના હિસાબે આપણે કામ કરવું જોઈએ, સમયના હિસાબે આપણે શિક્ષા પણ મેળવવું જોઈએ. देखो बच्चों, उसकी उम्र अभी है सेवन एट स्टैंडर्ड में पढ़ता होगा, तो वो अभी पढ़ाई कर रहा है, एक बिजनेस नहीं कर रहा है, यही उसकी उम्र है, यही समय के अनुसार उसको काम करना है। तो हमें भी उसी तरह ही काम करना पड़ेगा। अभी हमारी उम्र है पढ़ाई करने की, तो अभी हमें पढ़ाई करनी है, उसके बाद हमें नौकरी नौकरी जो भी करना है वो हम करेंगे। तो बच्चों, अभी हम इसमें शब्दार्थ लिखेंगे गति, वेग, પ્રગતિ, વિકાસ, સમય અનુસાર, સમય પ્રમાણે, કાર્યશીલ મતલબ કાર્યમાં મશગુલ રહેવું, નિશ્ચિત, ચોક્કસ, વળગી રહેવું મતલબ અનુસરવું. તો એવી રીતે આપણે કરવું જોઈએ. अभी हम देखेंगे શોધ ખોળ ખોળ समय, ભારતના महान चेहराओं। ये अभी हमारे भारत के जो महान नेता थे उसके चेहरे मतलब कि उसके यहाँ हम लोगों को फोटो दिखाई देगी, उसके नाम यहाँ लिखना है। तो बच्चों, अभी मैं बोल रही हूँ कि નીચે ભારતની કેટલીક મહાન વ્યક્તિઓના વ્યક્તિઓ દેખાય છે તેમના નામ લખો. तो ये बॉक्स में नंबर दिया है, वहाँ हमें नाम लिखना है। तभी यहाँ फर्स्ट है, ये है सुभाष चंद्र बोस। तो यहाँ बच्चों हमें लिखना होगा सुभाष चंद्र, ऐसे करके आप लोगों को लिखना होगा। अभी सेकंड है तुलसी, यहाँ लिखना पड़ेगा तुलसी दास। थर्ड है चंद्रशेखर आजाद, ये चंद्रशेखर आजाद है, यहाँ लिखना पड़ेगा। फोर्थ है छत्रपति शिवाजी, यहाँ छत्रपति शिवाजी का नाम लिखेंगे। और ये है इंदिरा गांधी, फिफ्थ के इंदिरा गांधी का नाम लिखेंगे। अभी है सिक्स में रानी लक्ष्मी बाई, यहाँ लिखेंगे रानी लक्ष्मी बाई। और सेवेंथ में लिखेंगे गांधी जी, आप लोगों को पता है महात्मा गांधी जी। और एट में लिखेंगे जवाहरलाल नेहरू, यहाँ लिखेंगे जवाहरलाल नेहरू। तो बच्चों यहाँ आप लोगों को नाम लिखना है और उसका नाम भी आप लोगों को पता चल जाएगा। अभी हम देखेंगे उपनाम, उपनाम मतलब कि यहाँ जो साचा विकल्प दिया है तो उसको हमें सही विकल्प चुनना है, उसमें ग्रीन कलर करना है। क्या करना है? ग्रीन कलर। બાપુ કોને કહેવાય છે? સુભાષચંદ્ર બોઝ, જવાહરલાલ નહેરુ, મહાત્મા ગાંધી કે ચંદ્રશેખર? तो महात्मा गांधी, उसमें हमें ग्रीन ग्रीन करना है। ઓકે, ચાચા કોનું ઉપનામ છે? ગુરુદેવ કોને કહેવામાં આવે છે? લોખંડી પુરુષના નામથી કોણ પ્રસિદ્ધ છે? છત્રપતિના નામથી કોણ પ્રખ્યાત છે?
નિરાલા કઈ સાહિત્યકારનું ઉપનામ છે? એ બધું આપણે અહીંયા લખવાનું, ગ્રીન કરવાનું રહેશે. પુરુષોત્તમ કોને કહેવામાં આવે છે? તો શ્રીરામને. તો તમારે ગ્રીન કરવાનું રહેશે. तो बच्चों, ये लेसन आप लोग, ये उपनाम है, विकल्प वाले प्रश्न है, वो आप लोगों को करना है। इसमें आप लोगों को चित्र देख के नाम लिखना है। ओके, और ये महान व्यक्ति है, उन्होंने समय के अनुसार अपना कार्य किया और जीवन में उसका जीवन में उन्होंने बहुत सारी प्रगति की, इसीलिए आज देश में उसका नाम प्रख्यात है, उसका नाम आज भी सबको याद है। आज हमें इतिहास में पढ़ना पढ़ने के लिए आ रहा है, हमारे पढ़ाई में अभी उनका नाम आ रहा है जानने के लिए, क्योंकि उन्होंने समय के अनुसार अपना कार्य किया और जीवन में बहुत प्रगति की। तो बच्चों, अभी हमें भी उसकी तरह ही पढ़ाई करना है और हमारे जीवन में प्रगति करनी है और समय के साथ चलना है। ઓકે બચ્ચો, તો આજ हमने સમયનું મહત્વ વિશે જાણ્યું. તો સમયનું મહત્વ આપણા જીવનમાં ખૂબ જ છે. तो अभी हमें भी एग्ज़ाम की तैयारी करनी है और एट जो एट स्टैंडर्ड में है तो उसको, सॉरी सेवन स्टैंडर्ड में है तो हमें उसमें एग्ज़ाम देके पास होके हमें एट में जाना है, एट के बाद नाइन्थ में, उसी तरह हम स्टेप बाय स्टेप जाएंगे, समय के अनुसार ही जाएंगे। ओके बच्चों, तो आप लोगों को ये लेसन समझ में आया होगा। Okay, thank you.